Good afternoon students of class first. ये आप लोगों की ईवीएस का सब्जेक्ट है। डियर स्टूडेंट्स, हमने लेसन नंबर सेकंड का रिवीजन किया है, कल हमने ख़त्म किया, तो आज हम लेसन नंबर थर्ड का रिवीजन करेंगे, ठीक है। तो लेसन नंबर थर्ड आप लोगों को page नंबर 172 निकालना है, वहाँ पे अच्छे से आप लोगों को देखना है। हम जल्दी जल्दी रिवीजन करेंगे ताकि आप, ताकि हमारे लास्ट जो एक्सरसाइज है उसका भी हम रिवीजन कर सकें। इस लेसन का नाम है the clothes we wear. The clothes we wear, clothes means कपड़ा, वियर मीन्स पहनना। इसको हम ऐसे ही रखेंगे, हम से स्टार्ट, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। We wear clothes to cover our body. हम कपड़े पहनते हैं अपने बॉडी को यानी जिस्म को कवर करने के लिए, ठीक है। वियर मीन्स पहनना, क्लोथ्स मीन्स कपड़े। Clothes protect us from the hot sun. Clothes कपड़े, प्रोटेक्ट मीन्स बचाना, हमें बचाता है सन, सन से यानी सन किसको बोलेंगे? सूरज, सूरज की गर्मी से हमें बचाता है। Clothes protect us from the cold wind. Clothes कपड़े हमें बचाता है, कोल्ड मीन्स ठंडा, विंड मीन्स आंधी, जो आंधी आते हैं ठंड है ना, वो आ, उस आंधी से हमें क्या बच, क्लोथ्स हमें बचाता है। Clothes protect us from rain. कपड़े हमें बचाता है बारिश से। रेन किसको बोलेंगे? बारिश। Clothes also protect us from insect bites. Clothes हमें इंसेक्ट मीन्स कीड़े, बाइट्स मीन्स काटना, इन कीड़ों से हमें, हमें मतलब प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। हम जब कपड़े पहन के आते हैं मतलब रखते हैं तो इनका जो इंसेक्ट्स होते हैं वो हमें काटते नहीं हैं, ठीक है। We wear cotton cloth in summer. Summer किसको बोलेंगे? मौसम गर्मी, ठीक है। हम मौसम गर्मी में क्या पहनते हैं? कॉटन के कपड़े पहनते हैं। Cotton clothes keep us cool. Cool means ठंड, ठंडा रखते हैं। हमें कॉटन के कपड़े क्या रखते हैं? ठंडा रखते हैं, इसलिए हम क्या पहनते हैं? कॉटन के कपड़े हम समर में पहनते हैं। ये समर के क्लोथ्स है, ये सब क्या है? कॉटन के हैं, तो हमें कॉटन के कपड़े पहनना चाहिए। We wear woollen cloth in winter. Winter किसको बोलेंगे? मौसम सर्दी। हम मौसम सर्दी में वूलन के कपड़े पहनते हैं। वूलन के यानी ऊन के कपड़े। ऊन कहाँ से आते हैं? शिप से। शिप से हम ऊन, ऊन लाते हैं, उसको हम धागा बनाते हैं, फिर वो उसको हम कपड़े पहन, कपड़ा बनाते हैं। तो हम कब पहनते हैं? विंटर में। Woollen clothes keep us warm. Woollen के कपड़े हमें क्या रखते हैं? गर्म रखते हैं। वार्म मीन्स गर्म। ये सब क्या है? विंटर के क्लोथ्स है। ये सब क्या है? वूलन की क्लोथ्स है। इसके बाद है we wear a rain coat when we go out in the rain. The rain coat keeps us dry.
बोल रहे हैं कि हम बारिश में क्या पहनते हैं? रेन की कोट पहनते हैं, रेन कोट, ठीक है। जब बारिश, हम बारिश में जाते हैं बाहर तो उस टाइम हम कौन से कपड़े पहनते हैं? Rain coat. Rain coat हमें क्या रखते हैं? हमें सूखा रखते हैं, ठीक है। तो इसके बाद है different kinds of clothes are used to make clothes. अलग अलग कपड़े हम इस्तेमाल करते हैं कपड़े बनाने के लिए, ठीक है। क्लोथ्स का cloth comes from plants and animals. Clothes कहाँ से आते हैं? प्लांट से, पौधे पौधों से और जानवर से। We get cotton from cotton plant. हम कॉटन कहाँ से हासिल करते हैं? कॉटन के प्लांट से। ये यहाँ पे देखिए कॉटन के प्लांट है, पौधा है, यहाँ से हम कॉटन हासिल करते हैं। We get wool from sheep. हम वूल वूल कहाँ से हम हासिल करते हैं? शिप से। शिप किसको बोले बोलेंगे? बेडू। बेडू से हम क्या हासिल करते हैं? वूल, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज हम इतना ही करेंगे। आप लोग यहाँ से आ, यहाँ से लेके यहाँ तक थ्री टाइम्स आप लोगों को अच्छे से लर्न करना है, ताकि आप लोगों को लास्ट में जो आप लोगों को क्वेश्चन आंसर पूछ के होगा वो आप लोग इजी से लर्न कर सके। Thank you.